एक सामुहिक हिन भावना थी इस सामुहिक हिन भावना को एक मास इन्फियारिटी कॉंप्लेक्स को समाप्त करकर हम भी कर सकते हैं हम ही करेंगे एक घवरव के साथ दुनिया के सामने किया नरेंद्रमोदी जी ने पहली बार इस देश को गुलामी के प्रतिकों से मुक्ति दिल आने का हवान किया ये शुरुवात आजादी के दूसरे दिन होनी तह ये थी परंटु जब तक कॉंग्रेस रही जब तक इंडिये लाइंस वाले रहे इसकी कलपना भी नहीं की मोदी जी ने गुलामी के प्रतिकों से मुक्ति के लिए 15 अगस को लाल किले की प्राचिर से हवा क RAW उग्रवाद और अतंकवाद है नकसलवाद इस देश को चार दसक से परिशान करता है मोदी जी के 14 Country के काषफार काल में और उग्रवाद और आतंकवाद और नकसल्वाद अपनी अंतीम सांसे गिंडा है मैं देश की जंता को कहना चाहता हूँ मोदी ठी में ये देश पून तया आतंकवाद, उग्रवाद और नक्सलवाद से मुक्तो कर सांत और समरुद्ध भारत बनने की गिसा में आगे बहुता। इसकी मिसाल कायं की है, पूरे आजादिक से अतने कालखन, सरकारों की मिमान सा इसी तरस से होते हैं, ये सरकार किसानों की सरकार है या उद्योगपतियों की सरकार, ये सरकार किसान कल्यान करेगी या एकोनोमी को आखे बढ़ाएगी, मूदी जी ने बता दिया, किसान कल्यान भी हो सकता है और अर्थ तंत्र भी पट्री पर आ सकता है दुनों की बीच में कोई भी तवारा रहा यह सरकार गाओं की है या सहरों की यह भी विरोदाबास रहा या तो आप गाओं का विकास कर सकते हो या सहर का कर सकते हो मोदी जी ने ये भी सिद्ध कर दिया गाओं दुनिया में सबसे अच्छे गाओं बन सकते हैं गाओं से कोई पलाय नहीं होगा और सहर भी दुनिया में सबसे सुविदा पूर्ण सहर बन सकते हैं स्मार्ट सिटी बन सकते हैं ये सीध दिखिया गरीब कल्यान और अर्थतंत्र का विकास दोनों के बीच में भी बहुत बहुत कई बार कई सरकार कई अर्थसास्त्री कई पंडी कहते रहे कि जो अर्थतंत्र का विकास करना है तो गरीब कल्यान को छोड़ना पड़ेगा मैं आज सब के सामने कहना चाहता हूँ हर किसान को हर साल 6,000 रुपया देना हर गरीब को सभी प्रात्मीक सुविदाएं एक साथ दे देना और अर्थ तंत्र को 11 नंबर से 15 नंबर पर ला देना वो मोदी जी ही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकते हैं बाई और बेनो आज एक संदेश लेकर जाएं यहां से 130 करोर की 140 करोर की जनता के बीच में मोदी जी को तीसरी बार प्रधान मंत्री देश की जनता बनाए हमारा अर्थ तंत्र भी तीसरे नंबर पर आ जाएगा इस संदेश लेकर हम ने जाना है इसी तरह से एक ध्वंद चालू रहा कि विदेश निती अगर दुनिया को मित्र बनाना है तो देश की सुरक्षा में थोड़िया बहुत कंप्रोमाईज करना पड़ेगा यह बहुत लंबा भाष का विश्व आजादी के बाद तुरन शुरू हुआ और सारे पंडित सुरक्षा निती और विदेश निती के बीच के ध्वंद में फस्ते रहे मोदी जी ने एत्ताई कर लिया और करकर दिखाया कि सरहत की सुरक्षा देश की सुरक्षा अमारी सबसे पहली प्रायोरिटी है और आज एक करने के बाद देश को सुरक्षित करने के बाद मोदी जी ने भारत को विश्व मित्र के रूप में प्रस्ताफित किया वसुदेव कुटुम्बम का हमारा सुत्र को उन्होंने नीचे निका मित्रों इंडी एलायंस और कॉंग्रेस पार्टी इसकी देन भी किस देश के लोगतंत्र की स्पिरीट को खतम कर देश के लोगतंत्र को ब्रस्ताचार, परिवारवाद, तुरुष्टी करन और जाती वाद से कलर्ड कर दिया कभी भी स्वतंत्र रूप से